हाय एवरीवन, DPP में आज ये हमारा तीसरा पेपर है जिसमें आज भी हम 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। मैं फिर से आप लोगों को बतला दूं, जो अभी क्वेश्चंस हम देख रहे हैं ये प्रीवियसली सीजीपीएससी में आए हुए सवाल हैं। मतलब इससे हमें पता चलेगा कि मेडिकल ऑफिसर्स में किस लेवल तक के क्वेश्चंस और कहां-कहां से क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं। तो चलिए हम चालू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। मृदु कोष्ठ व्यक्ति में स्नेहनार्थ अक्ष घृतपान कितने दिन कराना चाहिए? अक्ष मतलब कि प्योर घी कितने दिन तक पिलाना है मृदु कोष्ठ वाले में? 9, 3, 7, 2, 5 ये ऑप्शंस हैं। पीएससी में हमारे यहाँ पे 5 ऑप्शंस दिए हुए रहते हैं, तो 5 ऑप्शंस के साथ ही मैंने इसको इम्प्लीमेंट किया है। इसके आंसर्स हैं, इसका राइट आंसर है बी, 3 दिन तक करवाना है। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। हठ योग प्रदीपिका के अनुसार श्रेष्ठ आसन। हठ योग प्रदीपिका मतलब कि ये स्वस्थ वृत्त का एक क्वेश्चन हो गया। इसका राइट आंसर है सिद्धासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शल्य का निर्हरण प्रतिलोम विधि से किया जाता है? सुश्रुत संहिता का सवाल है ये। अवगाढ़, अति अवगाढ़, पराचीन, अर्वाचीन और पराचीन दोनों और अर्वाचीन। तो प्रतिलोम विधि से अर्वाचीन शल्य का निर्हरण किया जाता है। पुष्यानुग चूर्ण का अनुपान इजी इंपॉर्टेंट सवाल है। पुष्यानुग चूर्ण बहुत ही कॉमनली अवेलेबल ड्रग में से एक है। इसका राइट आंसर है मधु और तंडुलोदक, ये दोनों ही इसके अनुपान कहे गए हैं। सुश्रुतानुसार किस व्याधि में रुग्ण को मुख द्वारा कुछ नहीं दिया जाना चाहिए? नील बाई माउथ कौन कौन से डिसीजेस में रखना है? तो ये भी शल्य का सवाल हो गया, या फिर संहिता वाइज देखें तो सुश्रुत संहिता का सवाल है। ऑप्शंस में विद्रधि, भग्न, शिरःशूल, वृद्धि रोग, भगंदर। तो राइट आंसर क्या है? अर्श रश्मरी भगंदर। तो भगंदर यहां दिख रहा, भगंदर में टिक कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुश्रुतानुसार व्रण रोपणार्थ कौन सा गण सर्वोत्तम कहा गया है? इजी क्वेश्चन है, पर ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है जब ये गण वाली बात आती है, तो क्योंकि बहुत सारे गण लिखे हैं, बहुत सारे गणों के अलग अलग एप्लीकेशंस हैं, तो उन सबको याद करना आराम से ये थोड़ा सा मतलब एक लेवल ऊपर का ये सवाल हो जाता है। तो सबसे बन पाए ऐसा जरूरी नहीं है, पर बनना भी जरूरी है अगर हमें मार्क्स एक्स्ट्रा लेने हैं तो। तो इसका राइट आंसर वैसे काकोल्यादि गण है। पित्त विदग्ध दृष्टि का लक्षण क्या है? शालाक्य तंत्र का सवाल हो गया। दिवांध, धूमदर्शी, रात्यांध, बहुधादर्शी, द्विधादर्शी। तो पित्त विदग्ध दृष्टि में जब पित्त विदग्ध दृष्टि होती है तो दिन में दिखलाई नहीं देता है, दिवांध हो जाता है मनुष्य। नेक्स्ट सवाल, चरक के अनुसार ज्ञानवान के लिए कितनी परीक्षाएं होती हैं? चरक ने ज्ञानवान पुरुषों के लिए कितने प्रकार की परीक्षाएं बतलाई हैं? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, 2।
नेक्स्ट सवाल हम देखते हैं, विष प्रकृति काल अन्न दोष दुष्यादि संगमे विष समुद विष संकनम विष संकटम उद्दिष्टम, यहाँ काल का क्या अर्थ है? तो काल मतलब कौन से काल की बात हो रही है, विष संकट जो बढ़ाने वाला है, वर्षा, ग्रीष्म, हेमंत, शरद, शिशिर। राइट आंसर इज वर्षा। आज का अंतिम सवाल, त्रिदोषज स्तन्य दुष्टि को और किस नाम से जाना जाता है? त्रिदोषज स्तन्य दुष्टि मतलब कि स्तन्य दुष्टि के भेदों को अपने को याद होना चाहिए तब बनेगा, मतलब बाल रोग का सवाल हो गया, या फिर गायनी ऑप्स वाला क्वेश्चन आप समझ लीजिए। अजगल्लिका, क्षीरालसक, अहिपूतना, परवानुप्लव, फक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, क्षीरालसक व्याधि। तो आज हम दस क्वेश्चंस देख लिए, आज के लिए बस इतना ही। जुड़े रहिएगा साथ में। Thank you so much.